बहुत सारे फ्री रेडिकल्स बॉडी के अंदर बन जाते हैं और जब बहुत सारे फ्री रेडिकल्स बनते जाते हैं तो उस प्रोसेस को हम बोलते हैं ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस। ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस हमारी बॉडी में बहुत सारी बीमारियों का कारण है। मतलब ये समझिए कि आपका ब्रेन का कोई इशू है, आपकी आँखों की कोई प्रॉब्लम है, लंग्स का कोई प्रॉब्लम है, ब्लड वेसल्स की कोई प्रॉब्लम है, इम्यून सिस्टम का कमज़ोर हो जाना प्रॉब्लम है, जॉइंट्स में प्रॉब्लम है, आपके स्किन का सोराइसिस हो गया है, किडनी में इशू है, आपके हार्ट की प्रॉब्लम्स हैं, मतलब कि लेके आप समझिए कैंसर तक हर जगह पर कहीं ना कहीं ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस का इशू माना जाता है। जैसे कि बात करें अगर किसी को डायबिटीज़ हुआ है तो डायबिटीज़ का मतलब क्या है कि उसके पेनक्रियाज में प्रॉब्लम है। पेनक्रियाज का मतलब क्या, पेनक्रियाज के जो सेल्स हैं उसके एटम में कहीं ना कहीं फ्री रेडिकल बने हैं, वहाँ कहीं ना कहीं दिक्कत हुई है। आगे बात करते हैं और इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे मान लीजिए आप एक एप्पल ले लीजिए, सेब आपने लिया घर में और उसको कट कर दिया और कट करके उसको थोड़ी देर के लिए रख दिया, तो आप क्या देखते हैं कि वो थोड़ी देर बाद काला पड़ना स्टार्ट हो जाता है, धीरे धीरे बहुत काला पड़ जाता है। और ये हम सबके घर में ऐसा होता है और हम सब ने ये देखा है। लेकिन अब एक काम आप कर सकते हैं, एक एप्पल को कट करिए और उसके एक साइड को ऐसे ही छोड़ दीजिए और दूसरी साइड पर नींबू का रस लगाइए और दोनों को छोड़ दीजिए, तो आप देखेंगे क्या कि जो जिस पर नींबू का रस नहीं लगाया वो काला पड़ता जाएगा और जिस पर नींबू का रस आपने लगाया है वो काला नहीं पड़ेगा, वो बहुत धीरे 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 मतलब उसकी कंपैरिजन में बहुत कम काला पड़ेगा। तो, तो यही हमारी बॉडी के साथ में होता है। जब हमारी स्किन जो होती है, जब हम जवान होते हैं तो हमारी बॉडी में स्किन एकदम मुलायम होती है, चमकदार होती है, कोई रिंकल्स नहीं होते, कोई झुर्रियाँ नहीं होती हैं। लेकिन जैसे जैसे हम बूढ़े होते जाते हैं तो हमारी स्किन लचीली हो जाती है, लटकने लगती है, रिंकल्स पड़ने लगते हैं, झुर्रियाँ पड़ जाती हैं, हम बूढ़े दिखने लगते हैं। क्यों? हमारी बॉडी में हर सेकंड ये फ्री रेडिकल्स, ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस हो रहा है। अब बोलें तो हम इससे कैसे बच सकते हैं? क्या लगता है आपको कि हम लोगों के लिए बचने के लिए, इन सारी चीज़ों से बचने के लिए हम एक जंगल में चले जाएं, पेड़ पौधों के बीच में रहना लग जाएं, कुछ भी काम ना करें, सब कुछ छोड़ दें और आराम से जंगल में तपस्या करते हुए या मेडिटेशन योगा करते हुए इस टाइम को, टाइम को अपने ज़िंदगी को गुजारें? ऐसा पॉसिबल हो सकता है क्या? बिल्कुल नहीं हो सकता। तो ये इसका सोल्यूशन नहीं है कि हम जंगल में जाके रहने लगें। तो क्या होता है, जैसे आपका ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस बढ़ता है, फ्री रेडिकल ज़्यादा बनते हैं बॉडी के अंदर, तो आपका सबसे पहले क्या होता है, इम्यून सिस्टम डिक्रीज़ करने लगता है, इम्यून सिस्टम वीक होता जाता है, बीमारियों से लड़ने की क्षमता जो है वो कम हो जाती है। जब आपका इम्यून सिस्टम वीक होता है तो क्या होता है, आपको बहुत जल्दी जल्दी कोल्ड होगा, फ्लू बहुत आसानी से आपको लग जाएगा, कफ की प्रॉब्लम हो सकती है, एलर्जी बहुत जल्दी आपकी बॉडी को हो जाएंगी, इन्फेक्शंस हो जाएंगे, आपको बहुत वीकनेस होने लगेगी।
ये छोटी छोटी प्रॉब्लम होना स्टार्ट हो जाएंगी। और फिर जब हम इन छोटी छोटी प्रॉब्लम पर ध्यान नहीं देते, जो लोग इन छोटी प्रॉब्लम पर ध्यान नहीं देते, कहते हैं कि चलो ठीक है ना, कोई कोई बात नहीं है, और फिर ये छोटी छोटी प्रॉब्लम ही आगे जाके बड़ी प्रॉब्लम बनना स्टार्ट हो जाती हैं। मतलब कि क्या है, यही प्रॉब्लम आगे जाके cancer, heart attack, arthritis, brain damage, paralysis, diabetes, इन सारी समस्याओं में जाके कन्वर्ट हो जाती हैं। आपने कभी ऐसा नहीं सुना होगा कि रात तक तो एकदम फिट था, बिल्कुल बढ़िया था, और अगले ही दिन उसे कैंसर हो गया, या फिर रात तक तो, कल तक तो एकदम सही था एकदम, और अगले दिन ही उसे हार्ट अटैक आ गया। मतलब कि क्या है कि अगर हार्ट अटैक अगर आया होगा उसे, तो उससे पहले उसको कुछ ना कुछ बॉडी ने सिम्टम्स शो किए होंगे, या कैंसर जब हुआ होगा तो उससे पहले कोई ना कोई सिम्टम्स दिए होंगे बॉडी ने। आपके हार्ट अटैक आने से पहले आपके चेस्ट में पेन हुआ होगा, हार्ट में थोड़ा सा घबराहट सी हुई होगी, आपको हैवी हैवी सा लगने लगा होगा। मतलब ऐसा नहीं है कि एक ही दिन में ये प्रॉब्लम बन गई, ये प्रॉब्लम ग्रेजुअली बढ़ती है, धीरे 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 बढ़ती जाती हैं, पाँच साल दस साल में बनती हैं बहुत सारी प्रॉब्लम्स। तो इस तरीके से ये सारी समस्याएं आती जाती हैं। मतलब छोटी प्रॉब्लम जब होती है तब हम उस पर ध्यान नहीं देते, और जब बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है तो फिर हम क्या करते हैं, ड्रग्स लेते हैं, दवाइयाँ लेते हैं, एंटीबायोटिक्स लेते हैं, केमोथेरेपी कराते हैं, रेडिएशंस लेते हैं, ऑपरेशंस कराते हैं, सर्जरी कराते हैं बहुत लंबे टाइम तक। फिर जब बड़ी बीमारियाँ हो जाती हैं तो हमें बोला जाता है कि लॉन्ग टाइम तक आपको लाइफ टाइम तक दवाइयाँ लेनी पड़ेंगी, कभी-कभी हमें हॉस्पिटलाइज किया जाता है। तो ये सारी समस्याएं होती हैं। घर में जंगले की बात करें, लकड़ी के या फिर लोहे के, तो उसके ऊपर पेंट हम पहले से कराते हैं ताकि उसके ऊपर प्रो, उसको प्रॉब्लम ना आए। लेकिन अपनी बॉडी के अंदर जब हमें कोई परेशानी आती है तो हम दवा कब लेते हैं? जब हमारी पूरी बैंड बज जाती है। इसलिए अगर हम Antioxidant अपनी डे टू डे लाइफ में हम रेगुलर अगर लेना स्टार्ट करें तो ये क्या करता है, ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस जो हमारी बॉडी के अंदर हो रहा है उसको न्यूट्रलाइज करने में हेल्प करता है। लास्ट वाले फिगर में दिखाई दे रहा है कि उसमें एक Antioxidant है और एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन वाला जो साइन बना हुआ है। तो वहाँ पर क्या करता है, ये जो जहाँ पर आपका अनपेयर्ड हो गया था, वो इलेक्ट्रॉन का जो जोड़ी टूट गई थी, तो ये अपना इलेक्ट्रॉन उस अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन को दे देता है और उनका एक पेयरिंग जोड़ी बना देता है। मतलब जितना फ्री रेडिकल बॉडी के अंदर बन रहा है, अगर उतना हम Antioxidant बॉडी के अंदर देंगे तो बॉडी पूरा न्यूट्रलाइज हो जाएगा। अब आप बोलेंगे कि हम तो घर का खाना खाते हैं, हम तो अच्छा खाना खाते हैं, तो फिर हमें Antioxidant की ज़रूरत क्यों है? क्योंकि अगर आपको कम से कम पर डे की डे टू डे लाइफ में आपको कम से कम तीन तरह के फल आपको खाने चाहिए, आपको सलाद खानी चाहिए, हरी सब्जियां खानी चाहिए, जिससे आपको ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में Antioxidant मिल सके। मतलब क्या है कि अगर जितना हम Antioxidant ले रहे हैं और जो आपके बॉडी के अंदर फ्री रेडिकल्स बन रहे हैं, अगर वो बैलेंस है नॉर्मल, तो आपकी बॉडी नॉर्मल रिएक्ट करेगी। और अगर Antioxidant अगर आपकी बॉडी के अंदर कम हो गया और फ्री रेडिकल ज़्यादा बन रहे हैं तो आपकी बॉडी में बीमारी आना स्टार्ट हो जाएंगी। इसीलिए हमारे ON & ON और हमारे कंपनी के ओनर और साइंटिस्ट और डॉक्टर ने मिलकर ये सोचा कि क्यों ना कोई ऐसा एक प्रोडक्ट डिज़ाइन किया जाए, क्योंकि लोग फल नहीं खा पा रहे, बहुत सारे तरीके के फल नहीं खा पा रहे, Antioxidant सही तरीके से नहीं ले पा रहे, तो क्यों ना उन्हें एक अच्छे बेहतरीन Antioxidant उनको दिया जाए और हमें बहुत सारी बीमारियों से बचाए। अब आपने अब आपने शायद हो सकता है मार्केट में सुना हो कि बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट्स हैं जो कि एक लाख और वैल्यू देते हैं या उससे ज़्यादा और वैल्यू, थोड़ा बहुत ज़्यादा और वैल्यू देते हैं। लेकिन आपको बताएं, ये बात मुझे सोच के या बोल के बहुत अच्छा लगता है कि हमारी कंपनी ने जो जितना दूसरी कंपनियों के प्रोडक्ट देते हैं उतना हमारी कंपनी के प्रोडक्ट में हमने छोड़ दिया है। मतलब कि ये दस लाख से ज़्यादा और वैल्यू ये प्रोडक्ट देता है, लेकिन हम उसको एक लाख हम उसका छोड़ देते हैं। और अब ये औरक वैल्यू क्या है ये समझते हैं। जिस तरीके से दूध को लीटर में नापा जाता है, चावल गेहूं को किलोग्राम्स में नापा जाता है, उसी तरीके से Antioxidant को औरेक में नापा जाता है। इसका फुल फॉर्म होता है ऑक्सीजन रेडिकल एब्जॉर्बिंग कैपेसिटी। हम लोग बचपन से एक लाइन सुनते हुए आ रहे हैं, an apple a day keeps the doctor away. अब आप समझिए कि ऐसा क्यों बोला जाता था कि एक एप्पल आप अगर एक सेब आप रोज़ाना खाते हैं तो आपको कोई बीमारियां नहीं होंगी, आप बीमारियों से दूर रहें। ऐसा क्यों बोला जाता था? क्योंकि एक जो एप्पल है वो आपको तीन हज़ार औरक वैल्यू देता है, और वो भी तब जब आप उसको उसके छिलके के साथ खाते हैं, और अगर उसका छिलका भी हटा देते हैं तो उसमें से पाँच सौ औरक वैल्यू और कम हो जाती है। उस टाइम पे डब्ल्यू एच ओ और यू एस एफ डी ए ने ये स्टडी किया था कि हमारे को जो पर डे कम से कम तीन से लेके पाँच हज़ार औरक वैल्यू की आवश्यकता होती है। क्यों बोला उन्होंने ऐसा? क्योंकि उस टाइम पे इतना पॉल्यूशन नहीं था, इतने मोबाइल यूज़ नहीं करते थे लोग, मोबाइल का रेडिएशन नहीं था, पॉल्यूशन नहीं था, केमिकल्स नहीं थे। लेकिन अब इतना ज़्यादा पॉल्यूशन है, इतना ज़्यादा गाड़ियाँ चल रही हैं, इसके बाद में मोबाइल हर व्यक्ति के पास में एक एक दो दो मोबाइल हैं, उनका मोबाइल का रेडिएशन है, इतना सारा पॉल्यूशन बढ़ गया है। तो अब बोला जाता है कि अगर आप दस हज़ार से कम अगर औरक वैल्यू ले रहे हैं तो वो आपके लिए सफिशिएंट नहीं है। अगर दस से बीस हज़ार के बीच में औरक वैल्यू ले रहे हो आप तो उससे आपका काम चल जाएगा, वो गुड है, ठीक है। लेकिन सबसे अच्छा ये है कि अगर आप बीस हज़ार से ज़्यादा औरक वैल्यू लें पर डे तो आपके लिए बहुत अच्छा है, आपकी बॉडी एकदम फिट बनी रहेगी, आपका इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग रहेगा। और आपको बताते हुए बहुत खुशी होती है जब आप सुबह उठकर 9e5 का पाउच पानी में डालकर जब उसे लेते हैं तो आप 10 एप्पल के बराबर औरक वैल्यू यानी कि तीस हज़ार औरक वैल्यू आप एक सैसे के अंदर आपको मिलती है।
इतना हाईएस्ट औरक वैल्यू देने वाला प्रोडक्ट मार्केट में नहीं है। और ये हमें कैसे पता लगा कि हमारे प्रोडक्ट में कितनी औरक वैल्यू है, तो उसके लिए हमारे पास ब्रुंसविक लैब यूरोप का सर्टिफिकेट है, जो कि आप देख सकते हैं, उसमें 10 लाख से ज़्यादा औरक वैल्यू है। जो मैंने आपको पीछे भी बताया था कि हम डब्बे पर 9 लाख लिखते हैं, लेकिन हमारे प्रोडक्ट के ऊपर दस लाख चौहत्तर हज़ार आठ सौ अस्सी औरक वैल्यू हमारे प्रोडक्ट के अंदर अवेलेबल है। और जब ये इतनी औरक वैल्यू आपकी बॉडी के अंदर जाती है तो आपकी बहुत सारी परेशानियों को, बीमारियों को ठीक करने में आपको हेल्प करती है।